Hello, my dear young friends. You are most welcome in Renu's channel, Naayab Thoughts In English. और हम सीक्वेंस में चल रहे हैं। हमने सप्लीमेंट्री स्टार्ट की हुई है, supplementary reader IT SO HAPPENED class 8 की english की। और आपके लिए न्यू ईयर जो है गुड विशेज लाई और अच्छे अच्छे मार्क्स लो आप। ओके, और हम टेक्सचुअल क्वेश्चन आंसर आज डिस्कस करेंगे। और टेक्सचुअल क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने से पहले वन मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और कमेंट देना मत भूलिएगा। Okay, now class 8 english हम स्टार्ट की हुई है हमने, IT SO HAPPENED supplementary reader chapter 5 PRINCESS SEPTEMBER। अजीब सा नाम लग रहा है ना सितंबर, ये तो मंथ का नेम है, तो आपको पता चलेगा कि ये मंथ का नेम ऐसा क्यों है। हम टेक्सचुअल क्वेश्चन आंसर इसके डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर के। तो comprehension check page 38। How many daughters did the royal couple have? जो रॉयल कपल थे, सियाम के राजा रानी थे, उनकी कितनी बेटियाँ थी? The royal couple had 9 daughters. Royal couple की 9 बेटियाँ थीं। Why were they named after the months of the year? उनके नाम महीनों के नाम पर क्यों रखे थे? वर्ष के महीनों के नाम पर क्यों रखे थे? The queen did not remember her daughters name. रानी को अपनी बेटियों के नाम याद नहीं रहते थे। She forgot, वह भूल जाती थी। So they were named after the month of the year. इसीलिए महीनों के, वर्ष के महीनों के नाम के हिसाब से उनके नाम रख दिए। The king had a peculiar habit. राजा की एक अजीब आदत थी। What was it? वह क्या थी? Why is it called peculiar? यह अजीबोगरीब क्यों थी? Generally people get gifts on their birthdays. अक्सर लोग अपने जन्मदिन पर तोहफे लेते हैं। But the king had a strange habit. लेकिन राजा की एक अजीब आदत थी। He gave gifts on his birthday. वह अपने जन्मदिन पर तोहफे देता था, रादर देन रिसीव्ड देम, बजाय लेने के। What was Princess September's reaction to the loss of a parrot? राजा ने अपने जन्मदिन पर अपनी, अ, 9 डॉटर्स को, उनकी इसकी 9 डॉटर्स हैं, सबसे छोटी PRINCESS SEPTEMBER है, और अपनी डॉटर्स को गोल्डन केज के अंदर पैरेट दिए थे। तो PRINCESS SEPTEMBER का जो पैरेट है उसकी डेथ हो जाती है, तब PRINCESS SEPTEMBER का क्या रिएक्शन होता है? PRINCESS SEPTEMBER was extremely sad to the loss of her parrot. PRINCESS SEPTEMBER अब ज़रूरत से ज़्यादा दुखी हो गई अपने तोते के मर जाने पर। She wept bitterly, वह बुरी तरह रोई। She had to sleep without supper. और उसकी मदर ने कहा कि लड़की का रोना बिल्कुल बेकार है, व्यर्थ है, और इसीलिए उन्होंने कहा कि आज इसको खाना नहीं मिलेगा PRINCESS SEPTEMBER को, और ये ऐसे ही मेड्स को बोला कि इसको सोने के लिए ले जाओ। What was her mother's reaction to it? Mother का क्या रिएक्शन था जब वह बहुत ज़्यादा रो रही थी, तब क्या रिएक्शन था? हर मदर रिएक्टेड शार्पली। उसकी मदर ने तीखी प्रतिक्रिया की। She told that September's weeping was stuff and nonsense.
उन्होंने कहा सितंबर का रोना व्यर्थ है, बेकार है। She asked the maids to put her to sleep without supper. और नौकरानियों से उसकी मदर ने, क्वीन ने कहा कि इस लड़की को बिना खाना दिए हुए ले जाओ और सुला दो। What do the reaction indicate about the nature and temperament of each? Mother का टेम्परामेंट, मिजाज और नेचर, प्रकृति और सितंबर की दोनों की रिएक्शन क्या इंडिकेट करते हैं? The princess was very emotional. वो इंडिकेट करते हैं कि प्रिंसेस बहुत भावुक है। She was full of sadness. वह दुख से भरी हुई है। When her parrot died, जब उसके तोते, तोते की डेथ हुई। But queen mother said that her sadness was nonsense. लेकिन मदर ने क्या कहा कि उसकी जो सैडनेस, दुखी होना है, वो बेकार है। She did not console the child. उसने लड़की को ज़रा भी धैर्य नहीं दिया। What pulled the princess out of the gloom? उस प्रिंसेस को उसके दुख से क्या चीज़ बाहर लाई? Princess was gloomy. प्रिंसेस दुखी थी। Suddenly a little song bird came into her room. अचानक एक छोटा सा गाने वाला पक्षी उसके कमरे में आया। हर सॉन्ग कंफर्टेड हर। पक्षी के गाने से उसे आराम मिला। She was very happy. वह बहुत खुश थी। एंड गॉट रिलीफ, और उसे बहुत आराम मिला, राहत मिली। She forgot her gloom. वह अपना दुख भूल गई। How did the maids of honor come to know that the princess and the bird had become intimate friends? Maids of honor जितनी भी नौकरानियां थीं उसकी, PRINCESS SEPTEMBER की, उन्हें कैसे पता चला कि वो पक्षी और राजकुमारी गहरे मित्र हैं? Early in the morning the maids brought breakfast for princess. सुबह सुबह नौकरानियां प्रिंसेस के लिए नाश्ता लेके आईं। The song bird ate rice out of princess's hand. और उस गाने वाले पक्षी ने राजकुमारी के हाथ से चावल खाए। And then took bath in the saucer. और फिर प्लेट में ही नहाई। Then he sang sweetly. फिर उसने बड़ा मीठा गाना गाया। The maids were surprised. वह जो नौकरानियां थी हैरान हो गई। So they came to know that they were intimate friends. और तब उन्हें पता चला कि ये दोनों गहरे दोस्त हैं। The new bird was full of new songs. नया पक्षी नए नए गाने से भरा था, वे नए नए गाने गाता था। But the old parrots always repeated themselves. लेकिन पुराने तोते एक ही बात को रिपीट करते थे। What did they say? वे क्या कहते थे? The new bird was full of new songs. नए प-, नया पक्षी जो कि PRINCESS SEPTEMBER का था वो नए नए गाने गाता था। But the old parrots always repeated themselves. लेकिन पुराने तोते एक ही बात को रिपीट करते थे। They could say only. वे सिर्फ क्या कहा करते थे? गॉड सेव द किंग, भगवान राजा को बचाए, एंड प्रिटी पॉली, सिर्फ ये कहा करते थे। What is the king's opinion about his councillors? राजा का अपने दरबारियों के बारे में क्या विचार था? Why did he form that opinion? राजा ने ये विचार क्यों पाल रखा था? The king had very low opinion about his councillors. दरबारियों के बारे में राजा का बहुत छोटा विचार था, नीचा विचार था। Because they repeated the same thing just like parrots. क्योंकि वह भी तोते की तरह एक ही बात को रटते थे, राजा की हाँ में हाँ मिलाते थे।
The eight princesses made an offer to Princess September. आठों राजकुमारियों ने मिलकर PRINCESS SEPTEMBER, जो कि सबसे छोटी थी, उसे एक ऑफर दिया। What was it? ये क्या था? The eight princesses made an offer to Princess September. आठों राजकुमारियों ने PRINCESS SEPTEMBER को एक ऑफर दिया। They told that they would buy another yellow and green parrot for September. उन्होंने कहा कि वो PRINCESS SEPTEMBER को पीला और हरा एक तोता खरीद के देंगी फ्रॉम देयर पॉकेट मनी, अपनी पॉकेट मनी में से। Okay, why in your view did they do it? आपके विचार से उन्होंने ऐसा क्यों किया? किन्होंने? एट प्रिंसेस ने कैसा किया? अपनी पॉकेट मनी मिलाकर उसे एक पैरट खरीद कर दे रही थी क्योंकि उसके पैरट की डेथ हो गई थी। They did it because they felt jealous of the song bird and the Princess September friendship, क्योंकि वह जलती थी सॉन्ग बर्ड से और PRINCESS SEPTEMBER और उसकी दोस्ती से। What did the sisters advise the princess to do about her bird? PRINCESS SEPTEMBER की जो आठ बहनें थीं उन्होंने PRINCESS SEPTEMBER को क्या एडवाइस की, क्या सलाह दी? The sisters advise the princess to put the little bird into the cage. Sisters ने एडवाइस किया कि वो इस छोटे से पक्षी को पिंजरे में डाल दे। They told otherwise the bird would fly away. उन्होंने कहा नहीं तो ये पक्षी उड़ जाएगा and would not come back, और वापस नहीं आएगा। Comprehension check page 43. In the following sentence elaborate the parts given in bold. यहाँ बोल्ड की जगह मैंने बेटा अंडरलाइन कर दिया है कि बोल्ड वर्ड्स को जो है वो आपको इलेबोरेट करना है, एक्सप्लेन करना है। तो आपको एक्सप्लेन क्या करना है? Under the circumstances and unfortunate remark for the bird to make. Okay, तो पहला जो अंडर द सर्कमस्टेंसेस है वो क्या है? Whatever her sisters said, जो भी उन उसकी PRINCESS SEPTEMBER की बहनों ने कहा, प्रिंसेस वाज वरिड, प्रिंसेस चिंतित हो गई, एंड she was afraid, और वह डर गई। She thought bird would forget her, उसे लगा वह पक्षी अगर बाहर जाएगा तो उसे भूल जाएगा। She thought under such circumstances, उसने इन परिस्थितियों में सोचा, she would lose him, और उसे लगा कि वो उस पक्षी को खो देगी। व्हेन द बर्ड रिटर्न, जैसे ही पक्षी वापस आए, ये सेकंड का आंसर है बेटा। व्हेन द सेकंड का इलेबोरेशन है ये। When the bird return he told that his father in law wanted him to stay. जैसे ही पक्षी वापस आया उसने बताया कि वे इतने दिन में क्यों आया, क्योंकि उसके फादर इन लॉ ने कहा कि वो यहीं पे रुक जाए क्योंकि वो एक पार्टी देने लगे थे। This is what princess wanted to hear, यही तो प्रिंसेस सुनना चाहती थी। उसे लगा कि ये ऐसे ही कहीं जाएगा तो रुक जाएगा, ये वापस नहीं आएगा। What did Princess September do to ensure the safety of the pet? अपने सॉन्ग बर्ड पेट की सेफ्टी के लिए PRINCESS SEPTEMBER ने क्या किया? The Princess September put the bird in cage. PRINCESS SEPTEMBER ने उस पक्षी को पिंजरे में रख दिया to ensure the safety of her pet, जिससे कि वो विश्वस्त रहे अपने पक्षी की सुरक्षा के लिए। How did the bird react to it? और जब पक्षी को केज में रखा तो पक्षी ने कैसा क्या रिएक्शन दिया, क्या प्रतिक्रिया की? In the beginning the bird did not understand. शुरू शुरू में तो पक्षी को समझ ही नहीं आया what was happening, क्या हो रहा था। When he would ask the reason, जब उसने कारण पूछा, then princess told that her mother's cats were prowling. तो PRINCESS SEPTEMBER ने बहाना बना दिया कि उसकी मदर क्वीन की जो बिल्लियाँ हैं वो इधर उधर खाने की तलाश में घूम रही हैं। So he would be safe in the cage, इसलिए वो पिंजरे में सुरक्षित रहेगा। He said that it did not mind only for one night. और बर्ड ने कहा कोई बात नहीं, अगर एक रात की बात है तो मैं पिंजरे में रह लूँगा, कोई बात नहीं। Why did the bird refuse to be taken out in her cage? पक्षी ने ये क्यों मना किया? जब सुबह पक्षी ने PRINCESS SEPTEMBER को उठाया, उठो उठो मुझे पिंजरे से बाहर निकालो, तो प्रिंसेस ने मना कर दिया। उसने कहा मैं तुम्हें पिंजरे समेत बाहर घुमाने ले जाऊँगी। तो पक्षी ने मना कर दिया कि मैं पिंजरे समेत बाहर नहीं जाऊँगा। The bird said that he would be unhappy. उसने कहा कि वह दुखी रहेगा if he was taken out in her cage, और जब उसका पिंजरा जो है उसे पिंजरे समेत बाहर ले जाया जाएगा। The rice fields, lake etcetera looked quite ugly through the cage bars. चावल के मैदान, नहर, ये सब कुछ बदसूरत लगेंगे पिंजरे की सलाखों के पीछे से। What happened persuaded PRINCESS SEPTEMBER to give the bird his freedom again? किस बात ने विश्वास दिलाया, बहलाया PRINCESS SEPTEMBER को कि वो पक्षी की आज़ादी फिर वापस कर दे? The bird did not move on the surface of the cage. पक्षी जो है वो पिंजरे के सरफेस पर गिरकर पड़ गया और वह बिल्कुल हिल नहीं रहा था। Princess thought that the bird would die in the cage. Princess ने सोचा कि शायद ये पक्षी पिंजरे के अंदर मर जाएगा। How did the bird react to when the bird got his freedom? पक्षी ने कैसा प्रतिक्रिया की जब उसको आज़ादी मिल गई? He became happy, quickly flew away out of the window. वह बहुत खुश हुआ, जल्दी से वह खिड़की से बाहर उड़ गया। He got fresh air, उसे ताज़ी हवा मिली। He again started singing, दोबारा उसने गाना शुरू कर दिया। PRINCESS SEPTEMBER kept her window open day and night. PRINCESS SEPTEMBER रात दिन अपनी खिड़कियाँ खुली रखती। How did it help the bird? इससे पक्षी को कैसे सहायता मिली? It helped the bird, he opened his wings and flew away. कि जब भी उसका मन करता वह खुली खिड़की में से अपने परों को खोलता और उड़ जाता। How did it help the princess? खुली खिड़कियों से, रात दिन खुली खिड़कियों से प्रिंसेस को कैसे सहायता मिली? Princess kept the window open. Princess ने अपनी खिड़कियों को खुला रखा। It helped her, इससे प्रिंसेस को सहायता मिली। She got fresh air, उसे ताज़ी हवा मिली। एंड लाइट और रोशनी, that made him beautiful, जिससे कि वो खूबसूरत हो गई। The eight sisters kept their window shut. आठों सिस्टर्स ने अपनी खिड़कियाँ बंद रख दी। How did it affect them? इससे उन पर क्या प्रभाव पड़ा? The eight sisters kept their window shut all day and night. आठों बहनों ने अपनी खिड़कियाँ रात दिन बंद रख दी। They became ugly, वह बदसूरत हो गई। So that they were married to councillors, इसलिए उन सबकी शादियाँ दरबारियों से हुई।
Exercise 44, exercise page number 44. Are the sisters unkind and cruel? क्या उनकी जो उसकी जो आठों बहनें थी वो दुष्ट थीं? Find evidence in the text to support your idea. आपको सबूत निकालना है अपने चैप्टर में से जिससे कि आपके आइडिया को सपोर्ट मिले। Yes, the sisters were unkind and cruel. हाँ, बहनें बहुत ज़्यादा दुष्ट थीं। They were jealous of the bird. वह पक्षी से चिढ़ती थी। They compelled the princess to put the bird in cage. उन्होंने प्रिंसेस को मजबूर कर दिया कि वह पक्षी को पिंजरे में रखे जिससे पक्षी मर जाए। It is cruel really. Which do you think is the most important idea in this story and why? आपको क्या लगता है इस कहानी में कौन सा आइडिया सबसे इम्पॉर्टेंट है? इम्पोर्टेंस ऑफ म्यूजिक है, वैल्यू ऑफ फ्रीडम है या ब्यूटी ऑफ नेचर है? ओके, तो इसका आंसर है value of freedom is the most important idea in this story. इस कहानी में वैल्यू ऑफ फ्रीडम सबसे इम्पॉर्टेंट आइडिया है। No one can live happily in slavery. कोई भी गुलामी में खुश नहीं रह सकता। It suffocates a person. गुलामी व्यक्ति का दम घोट देती है। Freedom gives us real joy. और आज़ादी हमें वास्तविक खुशी देती है। The bird in the story lived happily. इस कहानी का जो पक्षी है वह खुशी से जीता है। एंड सैंग ब्यूटीफुली, और आज़ादी से गाना गाता है और जीता है। But she was put in cage. लेकिन जैसे ही उसे पिंजरे में रखा जाता है, she became sad and forgot to sing, और वह उदास हो जाता है और गाना भूल जाता है। Okay, now thank you for watching my channel. Please subscribe कर दीजिए, लाइक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, नेक्स्ट वीडियो हम एक्स्ट्रा इसके शॉर्ट क्वेश्चन लेकर के आएंगे, ओके, जिससे चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग हो जाए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए my dear friends, good luck and goodbye, and well in advance happy new year to all of you.